यूपी चुनाओं की बढ़ती सरगर्मियों के बीच भारतिय जनता पार्टी एक बार फिर से राम मंदिर के मुद्धी की और लोटती नजरा रही है पार्टी के घोशना पत्र में सम्वेधानिक तरीके से अयोध्य में राम मंदिर बनाने के एलान के बाद अब भाजपा की नेता खुले तोर पर इस मुद्धे को उठा रहे हैं भाजपा सांसद गिरी राज सिंग ने इस मुद्धे पर कहा है कि राम मंदिर जरूर बनेगा भाजपा सांसद गिरी राज ने मंदिर कब और कैसे बनेगा कि जब आप में कहा कि समय बताएगा लेकिन राम मंदिर अगर भारत में नहीं बनेगा अयोध्या में नहीं बनेगा तो क्या पाकिस्तान में बनेगा वहीं भाजपा नेता विने का टियार ने भी कहा है कि राम मंदिर का मामला जोर सोर से उठाएंगे इसका समाधान कानून की दृष्ट से किया जाएगा दरसल भाजपा ने अपने घोशना पत्र में कहा है कि यूपी में सरकार बनने पर पार्टी सम्मेधानिक तरीके से राम मंदिर बनाने का प्रयास करती रहेगी इससे पहले साल 2014 के लोगसबद चुनाओ के दोरान भी पार्टी के ओर से जारी घोशना पत्र में राम मंदिर का मुद्दा उठाया गया था राम मंदिर का मुद्दा भाजपा और उत्तर प्रदेश के लिए नया नहीं है बीते दिनों पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष केसो प्रसाद मौर्या ने कहा था कि अगर भाजपा यूपी में सत्ता में आई तो अयोध्या में राम मंदिर का निर्माड किया जाएगा हालां कि बाद में अपने बयान से पलटते हुए केसो ने कहा कि मैंने इस तरह का कोई बयान नहीं दिया है